हेलो फ्रेंड्स, मैं Rijusahai और वेलकम करता हूं आप लोगों को मेरा चैनल Maidul's gardening techniques में। तो फ्रेंड्स, आज मैं Guava की cutting नए टेक्निक से ग्रो करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो वीडियो जो है वो लास्ट तक देखिए ताकि आप लोग बहुत ही आसानी से इस टेक्निक को इस्तेमाल कर सको। तो सबसे पहले ये आप देख सकते हो, ये, ये जो ब्रांच है ये Guava की ब्रांच है, ये आप देख सकते हो ये Guava की ब्रांच है और ये मदर प्लांट का है। तो इसके लिए हमें चाहिए दो ऐसे प्लास्टिक का बोतल, ये आप देख सकते हो, और ये आप देख सकते हो इसके अंदर Saaf Fungicide है, मैंने मिला के रखा है Saaf Fungicide, और ये है सैंड, ओनली सैंड। तो इस cutting को मैं एक तरफ सैंड में लगाऊंगा और एक तरफ Saaf Fungicide वाटर में लगाऊंगा। तो देखता हूँ ये किस तरह से ग्रो होता है। तो वीडियो लास्ट तक देखिए फ्रेंड्स, ताकि आप लोग भी बहुत ही आसानी से इस टेक्निक को यूज़ कर सको। तो सबसे पहले ये जो ब्रांच है इसको मैं ऐसे ऐसे बीच में से ऐसे फाड़ दूंगा। ये आप देख सकते हो मैंने बीच में से इसको फाड़ लिया है। और उसके बाद मैं ये Saaf Fungicide से इसको ऐसे भिगो दूंगा ताकि जहाँ पर मैंने कट लगाया है वहाँ से फंगस ना लगे। तो मैंने ये फंगिसाइड में भिगो दिया है। इस पर मैं कोई भी Rooting hormone नहीं लगाऊंगा, बस ऐसे ही लगाऊंगा। सिर्फ Saaf Fungicide में इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इससे cutting को फंगस नहीं लगता, और ज़्यादातर cutting फंगस की वजह से ही मर जाता है, क्योंकि cutting पर बहुत ही जल्दी फंगस लग जाता है। तो इसी की वजह से cutting जो है वो बहुत ही जल्दी मर जाता है। तो इसीलिए हमें Saaf Fungicide इस्तेमाल करना चाहिए cutting पर, तो वो सड़ता नहीं है, बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे भिगो के रख देंगे और उसके बाद ये जो बोतल है इसको हम ऐसे बीच में से काट देंगे, ऐसे यहाँ से यहाँ से इसको ऐसे, ये आप देख सकते हो इसको मैंने काट लिया है। तो इसको भी ऐसे ही सेम कट में लगाऊंगा, इसको भी यहाँ से एक ही साइज में काटना है, एक समान करके।
तो ये देख सकते हो बोतल को मैंने काट दिया है। और अब हम क्या करेंगे, इस कटिंग को यहाँ पर ऐसे, ये आप देख सकते हो, इस तरह से हम इसको लगाएंगे। और उसके बाद एक बोतल में हम ये सैंड डालेंगे। ये आप देख सकते हो ये सैंड है, एक बोतल में हम सैंड डालेंगे। तो इस पर मैंने सैंड भर दिया है, ये आप देख सकते हो। और इस पर मैं ये जो Saaf Fungicide है ये डालूंगा इस तरह से। तो देखना चाहता हूँ कि किस साइड से सबसे पहले जो रूट है वो निकलता है। अभी जो सैंड है इस पर हमें क्या करना होगा, रोज़ पानी देना होगा, क्योंकि ये सैंड है और इस पर जो पानी है वो बहुत जल्दी पानी सोख लेता है, तो इसी की वजह से हमें इस पर रोज़ पानी देना होगा। और बोतल के नीचे ऐसे थोड़ी सी ऐसे कट लगा देना है ताकि जो पानी है वो नीचे से निकल जाए। बस थोड़ी सी ऐसे ऐसे हमें कट लगा देना चाहिए। और इस पर नहीं कट लगाना चाहिए क्योंकि इस पर पानी हम रहने देंगे, जो Saaf Fungicide है वो रहने देंगे, इस पर कट लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस पर जिस पे सैंड है उसके नीचे हमें ऐसे थोड़ी सी कट लगा देना है ताकि पानी रुके नहीं। तो इस पर भी मैं जो फंगिसाइड है वो इस, इस पर ऐसे डाल दूंगा। बस जैसे ही मैंने पानी दिया तो तुरंत पानी सैंड ने सोख लिया। तो अब हम क्या करेंगे, ये आप देख सकते हो ये पॉलीथीन है, इससे कटिंग को कवर करके रखेंगे ताकि हवा जो है वो अंदर ना जा सके। इस तरह से हम इसको कवर करके रखेंगे और ऐसे साइड में रख देंगे। और इसको डायरेक्ट धूप में नहीं रखना चाहिए, ऐसे जगह पर रखना चाहिए जहाँ पर सूरज की रोशनी तो आती हो लेकिन डायरेक्ट सनलाइट इस पर नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट इस पर पड़ेगा तो कटिंग जो है वो धीरे धीरे सूख जाएगा। तो इसी की वजह से हमें ऐसी जगह पर रखना होगा जहाँ पर सनलाइट सूरज की रोशनी तो आनी चाहिए, लेकिन डायरेक्ट धूप इस पर नहीं पड़ना चाहिए। तो ऐसे जगह पर हम इसको रखेंगे तो ये बहुत ही जल्दी सक्सेस हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जब ये सक्सेस हो जाएगा तो इसके सक्सेस रिजल्ट जो है वो मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूँगा।
तो फ्रेंड्स सेवेंटी फाइव डेज हो चुका है।
तो फ्रेंड्स तब तक के लिए तो जो कटिंग है उसमें से आप ब्रांच देख सकते हो, जो ब्रांचेस है वो निकल गया है, लेकिन रूट मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, रूट निकला है कि निक-, नहीं निकला है मुझे पता नहीं है। तो अभी मैं निकाल के आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये किस तरह से ग्रो हुआ है। और जिस बोतल पे मैंने फंगिसाइड, Saaf Fungicide डाला था, वहाँ पे ये जो Saaf Fungicide है इसको मैंने एक हफ्ते में एक बार इसको चेंज कर दिया था, फिर से नया पानी दिया था और उसमें से फिर से नए Saaf Fungicide मैंने इसको मिला के दिया था। हफ्ते में एक बार इसे बदल देना है। अगर एक ही बार हम इसको देंगे तब भी ये जो फंगिसाइड है ये ख़राब हो जाएगा, तो इसीलिए इसको हफ्ते में एक बार बदल देना है। लेकिन जिस बोतल में सैंड है उसको मैंने नहीं बदला है, उसको मैंने ऐसे ही रहने दिया है। लेकिन जो ये Saaf Fungicide है उसको मैंने हफ्ते में एक बार चेंज कर दिया है, बदल दिया है। तो अभी मैं आप लोगों को इसको निकाल के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले जो पॉलीथीन है उसको मैं निकाल के दिखाता हूँ आप लोगों को। तो ये आप कटिंग देख सकते हो फ्रेंड्स, काफ़ी सारे ब्रांचेस जो है निकल गया है, ये आप देख सकते हो। काफ़ी सारे ब्रांचेस निकल गया है, बहुत ही हेल्दी ब्रांचेस निकल गया है, ये आप देख सकते हो। यहाँ से भी निकल गया है ये, और नीचे से भी, यहाँ से भी निकल गया है, ये आप देख सकते हो, यहाँ से भी निकल गया है और नीचे से भी निकल गया है। तो अभी जो रूट है वो मैं आप लोगों को निकाल के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले ये जो फंगिसाइड मैंने लगाया था इसको मैं निकाल के दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हो जो Saaf Fungicide है उस पर बहुत ही अच्छी तरह से रूट निकल गया है, ये आप देख सकते हो। अभी जो सैंड है उसको मैं निकाल के आप लोगों को दिखाता हूँ, बहुत ही धीरे से मुझे निकालना होगा। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो जो सैंड है उस पर भी बहुत ही अच्छी तरह से रूट निकल गया है। तो ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, रिजल्ट आप लोगों के सामने है।
बहुत ही अच्छी तरह से इसका रूट जो है वो ग्रो हो गया है, ये आप देख सकते हो। और ब्रांचेस आप देख सकते हो कितना हेल्दी ब्रांचेस निकल गया है। तो इस टेक्निक से आप भी ऐसे ग्रो कर सकते हो, बहुत ही आसान है। एक तरफ आप एक बोतल में Saaf Fungicide ले लीजिए और एक बोतल में सैंड लीजिए और कटिंग को ऐसे बीच में से फाड़ दीजिए। तो दोनों बोतल में रख के एक में Saaf Fungicide एक में सैंड लगा के कटिंग को अच्छी जगह पे रखिए, पॉलीथीन से ढक दीजिए। तो ये कटिंग बहुत ही अच्छी तरह से सक्सेस हो जाएगा। ये आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से ये सक्सेस हो गया है। तो रूट आप देख सकते हो कितना हेल्दी रूट निकल गया है। और इसमें से ये आप देख सकते हो ये नया रूट बन गया है, ये आप देख सकते हो। ये जो रूट है ये नया रूट है, ये आप देख सकते हो ये नया रूट है। अभी मैं इसको लगा के आप लोगों को दिखाता हूँ इसको कैसे सॉइल में लगाना चाहिए और किस तरह से हमें इसको क्या लेना चाहिए। तो अभी मैं इसको आप लोगों को लगा के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो ये जो सॉइल है इसमें 50% नॉर्मल गार्डनिंग सॉइल है और 50% कोकोपीट है। तो जब भी हम किसी कटिंग को लगाते हैं तो इसी सॉइल में लगाना चाहिए। इसमें ज़रा सी भी मात्रा में खाद नहीं होना चाहिए। अगर इसमें थोड़ी सी मात्रा में भी खाद होगा तो हमारा जो कटिंग है उसकी जो नया रूट है वो सड़ जाएगा, वो ग्रो नहीं करेगा। जब भी आप किसी प्लांट को लगाओ या फिर कटिंग को लगाओ तो उसमें खाद नहीं डालना चाहिए। सिर्फ नॉर्मल मिट्टी या फिर उसमें कोकोपीट आप मिला सकते हो। दोनों मिला के अगर आप लगाओगे तो जो कटिंग है वो बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो करेगा। अगर आप लोगों के पास कोकोपीट नहीं है तो आप नॉर्मल गार्डनिंग सॉइल और उसमें 30% आप 70% नॉर्मल गार्डनिंग सॉइल लीजिए और 30% आप उसमें कोकोपीट अगर आपके पास नहीं है तो रिवर सैंड या फिर कोई भी सैंड आप मिला सकते हो। उससे भी जो रूट है वो बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप होता है, ग्रो होता है। तो खाद बिल्कुल भी नहीं, नहीं देना चाहिए। तो अभी मैं इसको लगा के आप लोगों को दिखाता हूँ। इसी सॉइल में मैं लगाऊंगा बहुत ही अच्छी तरह से, बस ऐसे इस तरह से ऐसे हमें लगा देना चाहिए। और लगाने के बाद ये आप देख सकते हो ये सिर्फ पानी है और उसमें से मैं ये जो Saaf Fungicide मैंने मिला के इसको ग्रो किया था, तो ये पानी मैं इस पर फंगिसाइड मैं इस पर दे दूंगा और उसके बाद ये पानी मैं इस पर दे दूंगा कटिंग को। तो जब भी हम कटिंग को लगाएं या फिर कोई प्लांट लगाएं तो उस पानी में थोड़ी सी मात्रा में फंगिसाइड, Saaf Fungicide मिला लेना चाहिए। इससे क्या होता है, कटिंग या फिर रूट इसमें फंगस नहीं लगता, तो बहुत ही ईजी ग्रो हो जाता है। तो मैंने लगा के आप लोगों को दिखा दी। तो अभी मैं इसको कुछ दिन के लिए छाँव में रखूँगा और उसके बाद धूप में रख दूँगा और पंद्रह दिन तक मैं इसको छाँव में रखूँगा। उसके बाद मैं इसको धूप में दूंगा जब ये ब्रांच थोड़ी सी बड़ा हो जाएगा और ये जो सॉइल है इस सॉइल में ये प्लांट एडजस्ट हो जाएगा। उसके बाद मैं इसको डायरेक्ट सनलाइट में रख दूंगा और एक साल के अंदर इसमें से फल आना शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।